श्री वेदवियास मुनी ने भागवत कथा लिखने से पहले शुमद भागवत की महिमा बताई अनेक इतियास और प्रसंगों के माध्यम से संक्षिप में हम सब ने शुमद भागवत की महिमा सुनी कई बार कुछ लोगों के मन में प्रश्न होता है कि ये भागवत क्या है तो मैं छोटी सी पहचान देदू कान खुला रखियेगा शिमद भागवत क्या है तो एक शिमद भागवत पंचम वेद है वैसे तो रीग, साम, अथर्व और यजूर चार वेद है परंतु भागवत जो है ये पाँचवा वेद इसलिए हमारे आचारियों ने लिखा इतिहासम पुराणम पंचम वेदानम इति वेदम शिमद भागवत पाँचवा वेद है शिमद भागवत साक्षात भगवान के मुख से निकला हुआ ग्रंत है वेदव्यासमुनी ने जितने भी पुराण लिखे ये सारे पुराण भगवान के मुख से नहीं निकले केवल दो ग्रंत ऐसे हैं जो स्वयम भगवान के मुख से प्रकट हुए एक शिमद भागवत गीता और दूसरा शिमद भागवतम और इसी लिए असंख्य शास्त्रों में से ये दो ही ग्रंत ये दो ही शास्त्र ऐसे हैं जिस शास्त्र के आगे श्रिमद शब्द लगाया गया है श्रिमद इसलिए क्योंकि ये श्री भगवान के श्री मुख से प्रकट हुआ है इसलिए श्रिमद भागवत एवं श्रिमत भगवत गीता तो भागवत पंचम वेद है भागवत स्वयम भगवान के मुख से निकला हुआ ग्रंत है श्रिमत भागवत समस्त वेद पुराण उपनिशदो का सार है श्रिमत भागवत रस से भरा हुआ सागर है श्रिमद भागवत ज्यान वैराग्य और भक्ति का मूल है श्रिमद भागवत मुरुत्यू से मुक्त कराने वाला गरंत है श्रिमद भागवत मुरुत्यू को मंगल में बनाने वाला गरंत है श्रुमद भागवत व्यक्ति को शांती और समाज में क्रांती लाने वाला गरंत है आपको नहीं लगता है यह थोड़ी बहुत क्रांती हो रही है श्रुमद भागवत जो है समाज में क्रांती लाने वाला गरंत है श्रमद वागवत काल और भाई से मुक्त करने वाला गरंत है श्रमद वागवत भगवान के समस्त्र अवतारों का इतिहास है और अंत में श्रमद वागवत उभयात्मक गरंत है यह अदभुत गरंत है उभई माने दो श्रिमद भागवत को उभयात्मक गिरंत कहा गया क्यों? क्योंकि श्रिमद भागवत की पूजा दो प्रकार से होती है श्रिमद भागवत की पूजा उनकी आरती करके उनको भोग अरपन करके फल, फ्रूट, भोजन अरपन करके भी श्रिमद भागवत की पूजा हो सकती है और श्रिमद भागवत का श्रवन करके भी भागवत की पूजा होती है तो श्रिमद भागवत श्रोतव्य भी है और सेव्य भी है इनकी पूजा भी कर सकते है श्रवन भी इसलिए भागवत को उभयात्मक गरंत कहा गया और सबसे उत्तम श्रिमत भागवत ये हम और हमारे बच्चे जो स्कूल में पढ़ता हैं हिस्ट्री जोमेटरी ऐसी कोई टैक्स्ट बूक नहीं है श्रिमत भागवत कोई साधारन पुस्ति का नहीं है ये श्रिमत भागवत भागवत के बारह स्कंद भागवत के कौन से अंग भागवान का कौन सा स्वरूप है प्रतम द्वितिया तृतियतुरियो कतितो यदूरू नाभीस्ततापन चमयेव सस्थो भुजातरंगो युगलततान्यो कंठस्तुरामं नवमोयदीयो मुखार विंदम द्रिशम प्रफोल्लम एकांद शोय स्यललाट पटम शीरो तुद्वाद शयेव बाति पद्म पुरान में व्यास्मनी लिखते हैं पादो यदियो प्रतमतु द्वितिया शुमद भागवत का प्रतम और दुसरा सकंद जो है भगवान सी कृष्ण के दो चरण है प्रतम द्वितिया पादो यदियो कृष्ण के पाद पद्म चरण कमल तृतिय तुरियो कतितो यदूरू तीसरा और चोथा सकंद कटी प्रदेश के दो भाग है पाचवा सकंद भगवान सी कृष्ण की नाभी है चठा सकंद भगवान सी कृष्ण का वक्षस्थल है साथवा सकंद और आठवा सकंद भगवान कृष्ण की दोनों भुजा है भागवत का नौवा सकंद भगवान सी कृष्ण का कंट है और दशवा सकंद भगवान सी कृष्ण का मूख है भागवत का ग्यारवा सकंद भगवान का ललाट है और बारहवा स्कंद भगवान सी कृष्ण का तिलक है सो इस प्रकार श्रिमद भागवत के बारह स्कंद भगवान सी कृष्ण के बारह अंग है कुल मिलाकर यदि हम सोये विना या अपने मन को यहां वहां भटकाए विना यदि ठीक से भागवत सुनते हैं तो मानो हम direct भगवान का association कर रहे हैं मानो हम भगवान के गोद में बैटे हैं या भगवान हमारे गोद में बैटे हैं यदि हम ध्यान से भागवत सुनते हैं क्योंकि ये भागवत साक्षात भगवान का स्वरूप है भागवत शब्द की व्याख्या कर दूँ विदव्यास मुनी के पिता पराशर रुशी ने कहा कि भागवत शब्द जो है भागवत इसमें चार अक्षर है भा माने भक्ती देने वाला गमाने ज्यान देने वाला व माने वैराग्य देने वाला और तमाने संसार से तारने वाला जो भक्ती दे, ज्ञान दे, वेराग्य दे और संसार से तार दे उसे कहते हैं भागवत और हमारे भारत के संत पुझे डॉंगरे जी महराज अकसर कहा करते थे तो गुजराती में बोलते थे भागवत एटले श्यों बिल्कुल सरर गुजराती बाशा में भागवत इटले शो भागवत मा भ इटले जने बनी शकाई ग इटले जने गनी शकाई वो इटले जनाथी जीवन ने बनी शकाई अने तो इटले जनाथी जीवन ने तारी शकाई अनुनाम भागवत सो श्रुमद भागवत की महिमा भागवत का परिचाई भागवत शब्द का अर्थ और आईए साथी साथ भागवत की परंपरा बता दूँ श्रुमद भागवत की तीन परंपरा है श्रुमद भागवत तीन परंपरा से प्राप्त हुआ है एक परंपरा उपर से चली, एक परंपरा पाताल से चली, एक परंपरा धर्ती से चली, भू, भू, अध, तीनो डाइरेक्शन, तीनो लोकों में भागवत की परंपरा चली, जो भागवत की परंपरा उपर से चली, वो परंपरा है, भगवान नारायन है, यह भागवत ब्रह् जिन्हें शुगदेव, शुगदेव गोस्वामी ने महराज परीक्षित और सूथ गोस्वामी को, और सूथ गोस्वामी ने नेमी शरन्य में 88,000 रुशी मुनियों को, ये एक भागवत की परंपरा, भागवत की दुसरी परंपरा जो पाताल से चली, नीचे से आई, भगवा बगवान संकर्ष्ण ने अनंत सेश, आप सब जानते हैं, अनंत सेश निरंतर अपने मुख से भागवत कथा का गान करते हैं, तो श्री अनंत सेश पाताल में ये भागवत कथा का ग्यान सनत कुमार को प्रदान किया है, तो भगवान संकर्षन ने सनत कुमार को दिया सनत कुमारों ने यह भागवत सांख्यान मुनी को दिया सांख्यान मुनी ने यह भागवत देवताओं के गुरु ब्रिहस्पती और पराशर रुशी को दिया और पराशर रुशी ने पुलत से रुशी के कहने पर यह भागवत का ज्ञान मैत्रे मुनी को दिया और मैत्रे मुनी ने हरिद्वा रुशी केश में यह भागवत का ज्ञान महात्मा विदूर को प्रदान किया तो एक परमपरा उपर से चली निचे से और एक भागवत की परमपरा है कि यह भागवत का ज्ञान एक बार स्वयम भगवान कृष्ण ने ब्रह्मा, विष्णु और महेश इन तीनों को बुलाकर डिरेक्ली यह भागवत का ज्ञान प्रदान किया था सो इस प्रकार शुमद भागवत की वक्ता की तीन परमपरा है जब भी हमें भागवत सुनना हो, समझना हो तो हम जिससे भागवत सुन रहे हैं क्या वह व्यक्ति इस परमपरा में है हमें यह चेक करना चाहिए खेर हमारी यह ब्रह्म मद्धो गोडिय धारा शिल प्रवपाजी की यह संस्था पुर्ण रूप से शुमद भागवत की इस परमपरा में है जैसे भगवान से ब्रह्मा, ब्रह्मा से नारद, नारद से व्यास, व्यास से मद्धव और जो परमपरा चली है उसी परमपरा से हम सब भागवत श्रवन कर रहे हैं भागवत के वक्ता की परमपरा, वक्ता की योग्यता भी हो गई अब थोड़ा सा भागवत के श्रोता की योग्यता भी समझ ले कि भागवत के श्रोता कैसे होने चाहिए सो भागवत के श्रोता की परमपरा, स्वयम शुगदेव को स्वामी बताता है कि वागवत के शुरोता तीन प्रकार के होते हैं ज्यादा नहीं तीन प्रकार के अब ये हम को तई करना है कि ये तीन में से हम कौन है वागवत के तीन प्रकार के शुरोता एक शुरोता दूसरा सरोता और तीसरा सोता शुरोता, सरोता और सोता तो यह यह तीन प्रकार के शुरोता होते हैं एक है उत्तम कोटी के शुरोता जिसे आप सब लोग कल ही मैंने मारे तो एक गानू गावू पेडू काले गाना भी मैंने गाया था देवता लगते हो आप तो यह तो शुद्ध शुरोता है शुद्ध शुरोता भागवत सुनते समय अपना मन, बुद्धी सब कुछ भागवत में लगा देते हैं प्रतियक इंद्री शुमद भागवत को श्रवन करने में लगाते हैं यह शुद्ध शुरोता है और यह शुद्ध शुरोता जो है न मचली जैसे होते हैं तोते जैसे होते हैं हंस जैसे होते हैं और चातक जैसे होते हैं यह शुगदेव गोश्वामी ने का जो शुद्ध शुरता होते हैं मचली की तरह अपनी आखों को बंद किये बिना एक द्रश्टी से भागवत सुनते हैं शुद्ध शुरोता तोती की तरह बागवत सुनते हैं और सुनने के बाद मदुर मदुर भाशा में संसार में बागवत दुसरों को सुनाते हैं और बागवत के अच्छे शुरोता चातक की तरह होते हैं चातक पक्षी स्वाती नक्षत्र में आकाश से गिरे हुए जल को डाइरेक्ट अपने मुख में ग्रहन करता है और इसे जल के बिना वो मर जाएगा लेकिन अन्य जल ग्रहन नहीं करेगा ठीक उसी प्रकार जो उत्तम शुरोता होते हैं वो भागवत शुद्ध भागवत सुन बागवत के शुद्ध शुरोता में है हंस शुरोता जैसे हंस को पानी और दूद दे दो तो हंस में यह गुण है वो दूद दूद पी जाता है पानी को छोड़ देता है तो अच्छे शुरोता में एक शुर思श कभी कभी कथा बोलने का वाले से भी गलती हो जाती है कथा बोलने वाला कोई सिधा तो उपर से नहीं आया वो भी आप लोगों की तरह ही पड़ा लिखा और जो कुछ भी जानता है बोलता है और चमड़े की जीव होती है माया का प्रभाव होता है कल्यूगी बुद्धी होती है बिचारा फिसल जाता है हमारे भूले थे जाए तो हमारे पकड़ी नहीं लेवानू तो हमसे कोई गल्ती हो जाए तो परमहन से शुरोता जो है उसमें ये गून है कि दूद दूद ग्रहन कर लेता है पानी को छोड़ देता है जो सार बाते होते हैं उसे वे ग्रहन करता है और अन्य वस्तू को वे त्याग देते हैं स्वईस प्रकार से ये हो गए आप लोग जैसे आप में से कुछ लोग तोते जैसे शरोता है, आप में से कुछ लोग चातक जैसे हैं, कुछ लोग परमहंस जैसे हैं लेकिन दूसरे टाइप के जो शुरोता है नहीं डाया उसको शुरोता नहीं कहा गए, उससो सरओता जानते है, पान् बिडी की दुकान में सरओता है, आपड़े गुजराती में सी धी भाषा मा इने सूडी कही है आपड़े, सोपारी का अपपा माते ज़ड़े ठीक हुए तो सरोता कहता है, तो सरोता इटले सूडी, सूडी का काम क्या होता है, सरोता क्या करता है, वो काटने का काम करता है, तो second class के जो शुरोता एक मात्र काटने का काम करता है काटना माने किसी की युक्ति को काटना ये प्रभुजी ये बराबर नहीं बोल रहा है ये अमित नारेंजो ना पींक कूरता ठीक नहीं लग रहा है उसको वाइट पहनना चाहिए उसको ये करना चाहिए तो तू थेरा करना यार लेकिन बस गाउं का वाइवड जो करते हैं बस केवल वाइवड रहा है आज ये बाल कृष्न का फोटो पीछे नहीं होना चाहिए आज दूसरा होना चाहिए तो तारो मुको आया पाच आज तारो फोटो मुको लेकिन जो घुनce सरोता बस किवल दूसरे की बातों को काटो तो यह सेकंड क्लास के शरोता कथा में आते तो है लेकिन कथा में गून लेने को नहीं, दोश देखने को आते हैं आप मेंसे तो कोई ऐसा नहीं है लेकिन बागवत में शुगदेवजी ने कहा कि इस टाइप के शरोता भी होते हैं और फिर यह तो second class हो गए फिर third class के कौन है बले वो न तो शरोता है न सरोता है अच्छा सरोता में मैं आपको एक example दे दू सरोता जो है न एक example दे दू सरोता माने अब अच्छे शरोता तो आप लोग जैसे होते है मीन, मचली जैसे, तोते जैसे, चातक और हंसके जैसे लेकिन इस second class के जो शरोता सरोता है न वो उट जैसे होते है उट देखा उट तो मैं दरिय न थी जाता बीच पर नहीं जाते हैं वह उट नहीं होते है उट तो उट को आपने देखा उट क्या होता है वैसे ये रेगी स्थान में बहुत देखने मिलता है और उट जो है रेगी स्थान में पेड के पत्ते खाता है और जब वह उट पेडों के पत्ते खाता है तो उसमें उसे बड़ा रहस आता है उट को बड़ा आनंद आता है वास्तों में देखा जाए तो पेड़ों के पत्तों में वो कोई आनन्द वरस नहीं होता पेड़ के पत्तों में काटे लगे होते हैं और काटे के साथ वो पत्ते खाता है काटे उंट के मुख में लगता है खुन निकलता है और अपना ही खुन पीता है उरसे लगता है यह पेड़ के पतों का आनन्द है समझे रहे ना तो उंट पेड़ के पते खाने का आनन ले रहा है लेकिन वो पते का आनन नहीं वो अपना ही खुन पी रहा है लेकिन उंट जानता नहीं कि मैं मेरा ही खुन पी रहा हूँ, ठीक उसी प्रकार, दुसरों की काटने वाले, निंदा इर्शा करने वाले आनंद तो ले रहे हैं, लेकिन वे जानते नहीं, मैं अपनी ही आत्मा का पतन कर रहा हूँ, मैं अपनी ही आत्मा का हनन कर रहा हूँ, तो यह है उंट जैसे शुरोता है, तो यह सेकंड क्लास के शुरोता है, और फिर थर्ड क्लास का, नशुरोता, नसरोता, थर्ड क्लास जो है न, वह है सोता, हमारे यहां आते हैं इसे दो तिन लोग, तो तो थर्ड क्लास के जो है, वह है सोता, बस माइंड सेट ही होता है, कि बस अब आट बज़े कता शुरू होगी, तो हमारे सोने का टाइम शुरू होगा, और दस बज़े जब समापत होगी, तो हमारे जगने का, बनलब उनके मन में ऐसा प्रोग्राम सेट ही होता है, कि ओम नमो भगवते वासुदेवा यह जब होता है तो यहां उसकी नींद शुरू होती है और कथा समाप तो तब नींद खुलती है तो इसे कहते हैं सोता तो कथा में जो है ना कथा में सो जाना यह दुनिया का सबसे बड़ा लॉस है हमारे रूप गोश्वामे ने कहा सोने की बात तो दूर रही जब हम कथा सुन रहे हो और जब हम हरी नाम जब कर रहे हो और हमारे आखों के देखते पचास किलो का गी अब उन दिनों तो गी सबसे महंगा था इसलिए यह पुराना दरश्टान्त है आज आप कुछ और भी जोड सकते हैं लेकिन उनोंने लिखा कि पचास किलो का गी का डिबा यदि आपके सामने पड़ा हो आप कथा सुन रहे हैं माला जब कर रहे हैं और आपके सामने वो डिबा गिर जाए और पचास किलो का गी जो है बरबाद हो जाए लेकिन फिर भी आपका मन यहां का वहां न हो आप आपका शरीर खड़ा न हो और आप पूर्ण रूप से कथा सुनते रहे हरी का नाम लेते रहे तो समझना चाहिए आप शुद्ध भक्ति कर रहे हैं यह तो डिबा गिरा भी नहीं है तो हम सोचते हैं कहीं गिर तो नहीं गिया होगा और आज यदि डिबा गिर जाए न तो मैं थुड़ा सा सुधारा कर देता हूँ कि खड़े होकर सीधे उस दिबे को ठीक से रखकर फिर से कथा में आकर बैठ जाना नहीं तो क्या होगा वो डिबा गिरा हुआ रहे हम बैठे तो रहेंगे लेकिन मन में सोचते रहेंगे डिबा गिर गया डिबा सो कुल मिलाकर शुमद भागवत कथा सोने के लिए नहीं है सोये हुए लोगों को जगाने के लिए है और भागवत कथा जब हम सुनते न तो नींद आती है क्योंकि जब भगवान रामचंद्र ने कुम्ब करण को मारा तो कुम्ब करण की पतनी निद्रा देवी भगवान राम के पास आई कहा प्रभू आपको प्राप्त करने का सरल मार्ग क्या है भगवान रामचंद्र ने कहा मुझे प्राप्त करने का सरल मार्ग है मेरी कथा का शुरवन करना तब निद्रा देवी ने कह मुझे पता चल गया अब आपकी कथा जहां-जहां होगी मैं आपके शुरताओ के मस्तक पर जाकर बैढ जाओंगी मैं आपके किसी भी शुरता को आपकी कथा सुनने नहीं दूंगी ये निद्रा देवी का वरत है कि जो साधना करेगा कथा सुनेगा वो सीधे उसके मस्तक पर ने तो आप देखो न ऐसे आप पूरा दिन सौफे पर बैठे रहो नीद नहीं आएगी लेकिन जैसे ही कथा सुनते तो नीद आती है और कोई काम करो आपको नीद नहीं आएगी लेकिन जैसे माला में आत दाला तो नीद आती बगवत किताब पड़े तो नीद आती है ये निद्रा देवी का वरत है कि प्रभू जो आपका भजन करेगा मैं उसके सीर पर जाकर बैठ जाओंगे तब भगवान रामचंदर ने भी कहा कि कोई बात नहीं तुम अपना वरत निभाओ मैं भी वरदान देता हूँ कि जहां मेरे भगत कथा सुनेंगे वहाँ नीद आएगी लेकिन यदि वो भगत कथा सुनते हुए मेरे नाम का किर्तन करेंगे तो तुमें उस थान को छोड़ कर वहाँ से चला जाना होगा और इसी लिए श्रुमत भगवत कथा के द्वरान हम भगवान का नाम लेते हैं किर्तन करते हैं ताकि निद्रा देवी दूर भाग जाए और यदि इतने से भी नहीं होता है तो पूछे नारदू तारी रे जाजा निद्रा मूतने वारू योगी ने लूट्याते तो भोगी ने लूट्या जी नर्शी मेता कहते हैं कि निद्रा निद्रा तुने किसी को नहीं जुड़ा योगी उखो भी लूटा भोगी उखो भी लूटा इसलिए अमारे देश के संत कहते न, जो सोवत है वो खोवत है, जो जागत है वो पावत है, सो इस प्रकार सोते रहे गए, तो भागवत रूपी मनी, भागवत रूपी हीरा हम खो देंगे, इसलिए भाव से निद्रा को वश्मे करते हुए, महमंत्र का गान करते हुए, शुम धने करें आईए महामंत्र के साथ अब भागवत को हम खोलते हैं शुमत भागवत की अब तक भुमिका हो रही थी अब भागवत में हम प्रवेश करने जा रहे हैं भाव से महामंत्र दोनों आथ उपर करके और जितना जोर से हो सके पडोसी यदि आजाए बाजू में तो राम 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 रे कृष्णा हरे कृष्णा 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 कृष